आज हम एक ऐसे बिजनस की बात करेंगे जिसके जरीए कम लागत में आप एक अच्छी कमाई कर सकते हैं आज हम बात करेंगे अगरबत्ती के बिजनस की अगरबत्ती तमाम घरों में पाई जाती है लेकिन आप में से बहुत कम लोगों ने सोचा होगा कि आखिर अगरबत्ती का बिजनस किया जाए तो क्या इसमें लागत लगेगी क्या इसकी कॉस्ट निकलेगी पैकेजिंग का क्या हिसाब किताब होगा और सबसे जरूरी बात कि अगर हम इन्वेस्ट करते हैं तो इसमें मुनाफ़ा कितना होगा आज इन तमाम बिंदूओं पर चर्चा करेंगे और साथ ही आपको बताएंगे कि अगर आप भी अगरबत्ती का बिजनस करना चाहते हैं तो आपके लिए हमारा ये विडियो बहुत ही जादा यूसफूल हो सकता है तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कितनी लागत में आप अगरबत्ती का बिजनस शुरू कर सकते हैं 13,000 रुपए की लागत के साथ आप घर पर भी इस बिजनस को बिना मशीनों के शुरू कर सकते हैं लेकिन अगर आप अगरवत्ती के बिजनस को मशीन लगा कर शुरू करने की सोच रहे हैं तो इसको शुरू करने में लगबग 5 लाक रुपे तक की लागत लग सकती है इसकी मैनूल मशीन लगबग 14,000 रुपे की आती है सेमी आटोमेटिक मशीन 90,000 की और हाई स्पीड मशीन लगबग 1.15 लाक तक आती है बात अगर जगा की करें तो अगर आप इसको छोटे स्थर पर शुरू करना चाहते हैं तो आप इसे घर से भी शुरू कर सकते हैं लेकिन अगर आपके पास पैसा है और आप इसे थोड़े बड़े स्थर पर शुरू करना चाहते हैं तो आपको इसके लिए 1000 स्क्वेर फेट की जगा लेनी पड़ेगी अब चलिए आपको ये भी बता देते हैं कि अगर बत्ती के बिजनस को शुरू करने के लिए आपको कौन सा raw material चाहिए होगा और इसकी की मतलग भग मार्किट में कितनी है कच्ची सामगरी मात्रा मुल्य चार कोल डस्ट 1 किलोग्राम 13 रुपए जिगात पाउडर 1 किलोग्राम 6 रुपए सफेज चिप्स पाउडर 1 किलोग्राम 22 रुपए चंदन पाउडर 1 किलोग्राम 35 रुपए बास स्टिक 1 किलोग्राम 116 रुपए परफ्यूम 1 पीस 400 पेपर बॉक्स एक दर्जन 75 रूपए रापिंग पेपर एक पैकेट 35 रूपए कुपंप डस्ट एक किलोग्राम 85 रूपए आपने देखा होगा कि कई बार हम किसी घर से गुजरते हैं तो उसकी घर की अगरबत्ती की खुश्बू इतनी हमारे अंदर समाज आती है कि उस घर गरार बच्जाते हैं तो इसका क्या प्रक्रिया रहीगी आपको ये बताते अगराबत्तीको चाहते हैं तो सुनाने के मद अगरबत्ती के सुगंद साममगरी में भी इसलिली बाजार में उपलब्द दाय थान हे जिसको DEP भी कहा जाता है और सुगंदित परफ्यूम को चार रेशो एक के अनुपात में यानि चार लीटर DEP में एक लीटर परफ्यूम मिलाकर इसमें अगरबत्यों को डुबो कर सुखाने के बाद इसकी पाकेजिंग की जाती है ये रौ मेटेरियल आपको कहीं भी आसानी से मिल जाएगा कुछ कमपनियों के नाम भी हम आपको बता देते हैं जैसे कॉलकता में कृष्णा ग्रूप, दुर्गा इंजिनरिंग, लोकनाथ अगरबत्य इत्यादी, कई कमपनी इंसामगरियों को उपलब्त कराती है आप अपने शेहर के नुसार इस तरह की कमपनियों को वेबसाइट के माध्यम से ढूंड सकते हैं और रौ मेटेरियल ले सकते हैं इसके अलावा हम आपको डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक भी दे देंगे, जिनकी मदद से अगरबत्य में लगने वाली रौ मेटेरियल आउनलाइन भी आप मंगा सकते हैं अब जैसा कि हर वीडियो में हम आपको बता चुके हैं कि कोई भी बिजनस हो छोटा बड़ा आपको उसके लिए रिजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है तो इसके रिजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया क्या है देखिए इस बिजनस को आपको बड़े स्तर पर शुरू करने से पहले आपको रिजिस्ट्रेशन कराना होगा सबसे पहले कंपनी के आकार के अनुसार आप आरोसी में अपने बिजनस को रिजिस्ट्र करा लें ऐसा करने से निवेशकों को आपकी कंपणी पर भरोसा आएगा और साथ ही कागजी कारवाई में आपको इसका लाब मिलेगा अपने बिजनेस लाइसेंस के लिए स्थानिय प्रधिकारी के पास आवेदन दे वहाँ से बिजनेस पैन कार लें, करंट में एक बैंक अकाउंट खो लें अपने बिजनेस को SSI यूनिट में रेजिस्टर करा लें इसके बाद वेट रेजिस्टरेशन के लिए आवेदन करें साथ ही व्यपार को चिन यानि बिजनेस लोगों को पंजिकरित करा लें ताकि आपकी कंपनी का ब्रैंट नेम सुरक्षित रहे अगर आप बड़े स्थर पर अपने बिजनेस की शुरुआत करने जा रहे हैं तो अपने वी निर्मान यूनिट के लिए प्रदूशन नियंद्रन बोर्ट से अगर बड़े या चोटे स्थर जिस भी रूप में बिजनेस की शुरू करने की सोच रहे हैं उसके अनुसार मशीनों का चुनाव करना बहुत ज़रूरी है आज तोर पर अगरबत्ती को बनाने वाली मशीन तीन तरह की होती है पहली मैन्यू, दूसरी आटोमेटिक, तीसरी हाई स्पीड आटोमेटिक मशीन इसके साथ ही कच्चे माल को सुखाने के लिए मशीन कच्चे माल को मिलाने के लिए अलग से मशीन ले सकते हैं अगर आप अगरबत्ती का बड़ा बिजनस करना चाहते हैं ऐसे में आपके लिए सही आप्शन रहेगा ये मशीन एक मिनिट में 150 से 180 तक अगरबत्ती का उत्पादन कर सकती है High Speed Machine इस तरह की मशीन में आपको कम कर्म चारियों की आविशकता पड़ेगी ये पूरी तरह से ऑटमेटिक मशीन होती है इससे आप कम मजदूरी खर्च पर बड़ा सकते हैं ये एक मिनिट में 300 से 450 तक अगरबत्ती बनाती है इसके अलावा अगरबत्ती को सुखाने के लिए जो मशीन आती है उसकी कीमत है लगभग 25,000 रुपए तो चलिए आपको हमने पूरी जानकारी दे दी कि आखिरकार अगर बत्ती का बिजनस आप कैसे शुरू कर सकते हैं और आपको कौन-कौन से ऐसे जरूर चीजें हैं जो सेट अप लगाने के लिए चाही होगी फिलाल से कमेंट बॉक्स पर लिख कर हमें बता सकते हैं तांकि हम उसका भी वीडियो अपलोड करें यूट्यूब पर और आप तक उस वीडियो को पहुंचाएं उस क्वेस्टेंस के आंसर को पहुंचाएं फिलाल नमस्ते ओकी क्रेडिट बिजनस ओकी है